यह है अवरंगाबाद एरपोर्ट और यहां पे बहुत जम के बारिष हो रही है ठीक है ना तो हम जा रहे दिल्ली और कुछ साल पहले जो अवरंगाबाद है जो मराठवाड़ा है यहां पे पानी का इतना प्रावलों होता था कि लोग पानी के लिए तरस देते और अभी की स करमर से उनका बहुत मुच्ताम हो रहा है और इस साल बहुत जम के बारिष ही है मराठवाड़ी में तो आप देख सकते है यह है एरपोर्ट और अवरंगाबाद एरपोर्ट तो यहां से हम आप इंट्री करेंगे हमार जा हमारे जो फ्लाट का टाइम है वह है दो बच के 25 मि चलो यहां साम इंट्री करते हैं देख सकते हैं पूरा पानी भरा हुआ है यहां पर चलो फिर अंदर चलते हैं यह है पार्किंग गिरिया एरपोड का और बारिष होने के कारण कोई भी यहां पर है नहीं एक्चिली इस टाइम तो हम आभी अंदर जा रहे हैं तो इसके दो इंट्रेंस है एक इस साइट है और एक है यह वाला जिससे हम अभी इंट्र हुए है तो यहां से हम अंदर जाएंगा अभी दो दिम पहले हम अवरंगाबाद आये थे आज़र अबाट तो अवरंगाबाद जो फ्लाइट की जरनी थी मैंने आपके साथ शेयर की थी अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा जरूर देखना और हम अब अंदर आज चुके है तो आप देख सकते हैं कि पूरा एरपोर्ट इस टाइम खाली है मैं पहले बार ऐसा एरपोर्ट देख रहा हूं जहां पर ना के बराबर लोग है तो मुझे लगता यहां पर लोग आ जाएंगे क्योंकि अभी फ्लाइट को थोड़ा टाइम है एक देड़ घ अब लगबग एक घंटा बचा है हमारी फ्लाइट आने के लिए तो आप देख सकते है कि जितना भी इंडिको का ग्राउंड श्टाफ है वो फ्लाइट के आने का वेट कर रहा है और सारा श्टाफ रेडी है तो एक घंटे के अंदर फ्लाइट आ जाएगी और फिर हम निकल लेंगे दिल्ली तो दोस्तों चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना बहुत सारी जर्नी आने वाले यह श्रिप आपके लिए बहुत महिनत करता हूं मैं श्रिप आपके लिए यह जर्नी लाने के लिए तो च झाल झाल यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ टाइम पहले पुरा एरपोर्ट खा ली था और बहुत सारे अभी लोग आ चुके हैं और जिससे हम जर्नी करने वाले हैं वह भी फ्लाइट अभी आ चुके है तो मुझे लगता है अभी 10-15 मिनिट में हम फ्लाइट के और निकल पड़े है तो अभी अंदर बैठने के बाद अंदर का व्यू मैं दिखाऊंगा आपको तो चलो आगे बढ़ते हैं कि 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 अपको जाग टुड़ एगगा अंदर कि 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 अभी भाईटальных में दो आब़े से carrying कि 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 को बेसंदर लूबे से बाले होगोगगा कि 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 अ तो यहां से आप हमारी जर्नी हो चुकी है शुरूर कुर्सी की पेटी बाद लीजे मेरे साथ सपर करने के लिए हमरा जो पूरा सपर निवल्स होने वाला है तेंधने का इस में से पहले लिए जार करना से प्रश एक बार वोुड़ाँ सै जरूर करना तो चल वह दो यह हैं झाल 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 हमें उडान भरे लगबग एक घंटा 20 मिनिट हो चुक है और आप देख सकते हैं नीचे दिल्ली का नजारा साब साब दिख रहा है थोड़ा मोबाइल का प्रावल्म इसलिए क्लिरिटे में प्रावल्म आ सकता है पर यहां से साब साब नजारा दिख रहा है हम थोड़े ही टाइम में हम दिल्ली पहुँच जाएंगे अब फाइनली हम दिल्ली पहुँच चुके हैं और मेरे साथ यातरा करने के लिए आप सबी लोगों का बहुत धन्यवाद आइसा ही सपोर्ट बनाए रखना हमको बहुत सारे आगे जर्नी करनी हैं तो ऐसे ही मिलते हैं नेक्स ठीडियो में तब तक सपोर्ट बनाए रखना जह हिंदोस्तो बाइबाए झाल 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 झाल